फाइनेंशियल ईयर 22-23 में मैंने WazirX एक्सचेंज पर P2P के माध्यम से यूएसडीटी को बाई करके एंड सेल करके या फिर रेफरल रिवॉर्ड जो मुझे मिला, इसके अलावा मैंने स्पॉट ट्रेडिंग में हो सकता है कि आईएनआर में बाई सेल किया हो या यूएसडीटी में, डब्ल्यूआरएक्स में, बीटीसी में, किसी भी पेयर में मैंने किसी भी कॉइन को बाई किया हो और सेल किया हो, जितना भी मेरा टीडीएस बना है, जितना भी मेरा लॉस हुआ है, जितना भी मेरा प्रॉफिट हुआ है और कितना मुझे गवर्नमेंट को टैक्स देना है और कितना मुझे टीडीएस गवर्नमेंट से लेना है, इस वीडियो के माध्यम से मैं डिटेल में आपको स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करने वाला हूं। आप एक से दो मिनट के अंदर अपना जो टैक्स है वो कैलकुलेट कर सकते हैं बिना किसी एरर के। बट उससे पहले अगर आपने अभी तक अपनी टैक्स प्लानिंग की नहीं है या फिर टैक्स भरने का सोचा ही नहीं है तो सोचना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि जुलाई इकतीस तारीख लास्ट डेट है फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस की आईटीआर फाइल रिटर्न करने की। अगर आप इकतीस जुलाई दो हजार तेईस से पहले पहले अपना आईटीआर फाइल रिटर्न नहीं करेंगे तो फिर आपको पेनल्टी में आपकी जो आईटीआर फाइल होगी वो करनी होगी। तो ऐसा बिल्कुल मत कीजिए कि आपको पेनल्टी की नौबत आए। इसके अलावा अगर आप और अधिक सीखना चाहते हैं crypto tax के बारे में, किसी अदर एक्सचेंज को यूज करते हैं, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको crypto tax calculation के प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। सबसे पहले स्टेप है आपको WazirX एक्सचेंज की वेबसाइट पे आना होगा। आने के बाद में आपका जो अकाउंट है वो आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद में फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। ऊपर आपको काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। आपको यहाँ यूजर का लोगो दिखाई देगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। अकाउंट सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको लेफ्ट साइड में काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। आपको डाउनलोड रिपोर्ट्स का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पर ट्रेडिंग रिपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। करंट मंथ आपका सेलेक्ट होगा, इस पे आप क्लिक करके फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आप जो ट्रेडिंग रिपोर्ट डाउनलोड कर रहे हैं ना, उसमें क्या क्या होना चाहिए, सो आपको यहाँ पे सभी के ऊपर टिक कर लेना है। आपको यहाँ पर ये सभी टिक करने के बाद में रिक्वेस्ट ट्रेडिंग रिपोर्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपको वेट करना होगा। आपकी जो भी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगी उस पर आपको ईमेल भेज दिया जाएगा। यहाँ पर आपको सभी टिक इसलिए करने होंगे क्योंकि हो सकता है कि आपने P2P के माध्यम से ट्रेड किया और आपको गलती से पता नहीं लगे, तो फिर आपका जो टीडीएस है ना वो मिसमैच हो जाता है। कुछ इस प्रकार से WazirX एक्सचेंज की तरफ से आपको ईमेल आएगा। आपको जो अटैच फाइल मिल रही है इसको आप डाउनलोड करके अपने पास रख लेंगे। उसके बाद में आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करना है। आपको KoinX प्लेटफॉर्म का लिंक मिल जाएगा। KoinX क्या है, कैसे काम करता है, इसके ऊपर पहले ही मैंने वीडियो बना रखा है, आप वो वीडियो भी देखना चाहते हैं तो आपको KoinX के प्लेलिस्ट में वो वीडियो मिल जाएगा। आप अपने मोबाइल नंबर के माध्यम से या फिर आप अपनी ईमेल आईडी को कनेक्ट करके यहाँ पर अकाउंट बना सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर किसी भी अपने एक ईमेल आईडी के माध्यम से अकाउंट बना लेता हूँ। सो मैं यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी को सेलेक्ट करूंगा। ईमेल आईडी को सेलेक्ट करने के बाद में मेरा जो अकाउंट है वो बन जाएगा।
आपका इंटीग्रेशन वाला जो ऑप्शन होगा वो सेलेक्ट होगा, अगर नहीं होता है तो थर्ड ऑप्शन आपको मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पर वो सभी एक्सचेंजेस दिखाई देंगे जिनका आप टैक्स कैलकुलेट कर सकते हैं KoinX के माध्यम से। अब आपको यहाँ पर पॉपुलर वाले ऑप्शन में ही मिल जाएगा WazirX, या आप यहाँ पर सर्च भी कर लेंगे। सो आपको यहाँ पर सर्च रिजल्ट में दिखाई देगा, WazirX के ऊपर क्लिक करेंगे। आपने फिलहाल जो डाउनलोड की थी फाइल उसको अपलोड करनी होगी। सो यहाँ पे आपको ट्रेडिंग हिस्ट्री का ऑप्शन मिलेगा, लिखा होगा क्लिक टू अपलोड और ड्रॉप your file here, आप यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में फिलहाल जो जस्ट आपने फाइल डाउनलोड की है ना, आप फाइल के ऊपर क्लिक करके उसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में फाइल यहाँ अपलोड हो जाएगी, बट आपको यहाँ एक बार सबमिट करना होगा ताकि आपका जो टैक्स है वो कैलकुलेट हो जाए। आप देख सकते हैं कि मेरी जो फाइल है वो अपलोड हो चुकी है एंड मेरा जो टैक्स है ना वो भी कैलकुलेट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर जो आपके काम के ऑप्शन है ना उनको सिर्फ समझना है। यहाँ पर लिखा है टैक्सेबल गेन्स फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस एंड नीचे भी लिखा हुआ आपको मिल जाता है। यहाँ पर आपको प्रॉफिट नहीं दिखाई देगा कि भाई कितने प्रॉफिट पे आपका टैक्स लगेगा। खैर इसको थोड़ी देर हम छोड़ते हैं। आपको ऊपर ना यहाँ टैक्स रिपोर्ट्स का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपके जितने भी ट्रांजेक्शन होंगे ना टोटल वो ट्रांजेक्शन की डिटेल आपको दिखाई देंगी। अगर आपके वॉलेट में क्रिप्टो डिपॉजिट हुआ है या विड्रॉल हुआ है वो दिखाई देगा, कितने ट्रेड आपके अकाउंट में हुए हैं, कितना टीडीएस डिडक्ट हुआ है वो आपको दिखाई देगा। अब आपको ना यहाँ पर ये नहीं दिखाई दे रहा है कि आपका टैक्सेबल गेन कितना है, कैपिटल गेन कितना है, ये सारी चीजें आपको नहीं दिखाई देंगी। सो आपको यहाँ अनलॉक पे क्लिक करना है। सो मेरे जो ट्रांजेक्शन है उसके अनुसार मुझे सजेस्ट किया जा रहा है जिसमें अप टू वन थाउजेंड ट्रांजेक्शन तक मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ, जिसका रफली जो प्राइस पड़ेगा वो सत्रह सौ दो रुपए के समथिंग मुझे पड़ेगा। आप व्यू ऑल ऑफर्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको जो भी लेटेस्ट ऑफर चल रहा होगा ना उसकी डिटेल आपको दिखाई देंगी। आप जस्ट उसके ऊपर अप्लाई पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे ना आपको यहाँ इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा एंड फिर कितना पैसा आपको यहाँ पर पे करना है वो अमाउंट दिखाई देगा। आप पे सिक्योरली पे क्लिक करेंगे, उसके बाद में आपको थोड़ी देर वेट करना होगा। आप अपने किसी भी यूपीआई ऐप के माध्यम से इस क्यूआर कोड को स्कैन करके पैसे पे कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर यूपीआई आईडी का भी यूज कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग। तो एक बार मैं ये पेमेंट कर देता हूँ। जैसे ही आप सब्सक्रिप्शन बाई कर लेंगे आपको वापस से बैक कर दिया जाएगा। उसके बाद में फिर आपको दिखाई देगा आपका कैपिटल गेन्स, बिजनेस गेन्स, इसके अलावा डेरिवेटिव्स गेन्स, इसके अलावा अदर आपको जो भी प्रॉफिट हुआ होगा वो भी आपको दिखाई देगा। सो मैंने यहाँ पर जो सबसे बड़ा प्लान है वो ले लिया है। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना होगा, जितना भी आपका टीडीएस डिडक्ट हुआ होगा उसकी डिटेल आपको दिखाई देंगी। वो भी ट्रांजेक्शन आपको दिखाई देंगी जिनमें टीडीएस डिडक्ट नहीं हुआ होगा, यानी कि WazirX एक्सचेंज ने टीडीएस नहीं काटा होगा। तो मेरा कंप्लीट यहाँ पे टीडीएस कटा है एंड मेरा कोई एरर भी नहीं है ट्रांजेक्शन में। जनरेट टैक्स रिपोर्ट पे मैं क्लिक करूंगा। उसके बाद में जो भी आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगी KoinX के साथ में, उस ईमेल आईडी पर आपको टैक्स रिपोर्ट भेज दी जाएगी। कुछ इस प्रकार से आपको KoinX की तरफ से रिपोर्ट मिलेगी। अब आप यहाँ पर एक्सेल सीट एंड पीडीएफ दोनों डाउनलोड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पीडीएफ डाउनलोड कर लेता हूँ एंड आपको ओपन करके बता देता हूँ। जैसे ही आप डाउनलोड करके ओपन करेंगे कुछ इस प्रकार से आपको जो पीडीएफ है वो मिलेगी। यहाँ पर कुछ बेसिक डिटेल आपको बताई जा रही है। उसके बाद में नंबर ऑफ जितने भी आपके ट्रांजेक्शन हुए वो, आपने कितने का जो ट्रांजेक्शन है वो सेल किया है, उसके बाद में आपने कितने का जो ट्रांजेक्शन है वो बाई का किया था, उसके बाद में जो भी आपका प्रॉफिट एंड लॉस है वो आपको दिखाई देता है, टीडीएस आपको दिखाई देगा। थोड़ा अगर आप नीचे की तरफ और स्क्रॉल करके आएंगे तो जो भी आपको अदर इनकम हुई होगी ना, एयर ड्रॉप के माध्यम से, रिवॉर्ड के माध्यम से, स्टेकिंग के माध्यम से, माइनिंग या जो भी अदर इनकम होगी वो सभी डिटेल आपको यहाँ पे दिखाई देगी। जो भी आपका फी कटा होगा, ट्रांजेक्शन फी, वो आपको यहाँ दिखाई देता है। थोड़ा नीचे की तरफ आप स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पे आपके ट्रांजेक्शन की कंप्लीट डिटेल दिखाई देगी। तो ये जितने भी ट्रांजेक्शन है ना, ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को चाहिए। सो जब आपका सीए आईटीआर फाइल रिटर्न करेगा तो आपके सारे ट्रांजेक्शन वो दर्शा देंगे। और अगर आपके पास सीए नहीं है और अगर आप आईटीआर फाइल रिटर्न कराना चाहते हैं तो KoinX के ऊपर आपको फाइल आईटीआर का ऑप्शन मिलेगा। सिर्फ आप एक हजार रुपए में अपना जो आईटीआर फाइल है वो रिटर्न करवा सकते हैं, लेकिन आपके जो ट्रांजेक्शन है वो पाँच सौ के अंदर अंदर होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। अगर इससे अधिक है आपके तो आप यहाँ पर चौदह सौ वाला जो प्लान है सिंपली वो ले सकते हैं।